नमस्कार, One India Hindi में आपका स्वागत है और मैं हूँ आपके साथ विवेग कोरोना महामारी से निपटने में भारत के प्रयासों की दुनिया भर में तारीफ हो रही है हाल ही में एक वरिष्ट अमेरिकी वैज्यानिक ने भारत की कोरोना वैक्सीन को लेकर ये कहा था कि अगर भारत दुनिया के देशों तक वैक्सीन नहीं पहुँचाता तो दुनिया का इस महामारी से बचना काफी मुश्किल था इस बीच अब IMF की मुखे अर्थशास्त्री गीता गोपिनात ने भी भारत में कोरोना वैक्सीन की पॉलिसी पर बयान दिया गीता गोपिनात ने कहा है कि कोरोना वैरस महामारी के खिलाफ लडाई में भारत की अग्रणी भूमिका रही है और वैक्सीन नीती के मामले में उसने अलग उधारन पेश किया है गोपिनात ने सौमवार को एक कारेकरम के दौरान भारत के दौरा वैक्सीन के तेज उत्पादन और इसे कई देशों को मुहाया कराई जाने के अभियान की सरहना की गीता गोपिनात ने अंतराश्टिय महिला दिवस के मौके पर आयूजित डौक्टर हंसल महता लेक्चर के दौरान समवाज सत्र में ये प्रतिक्रिया दी गोपिनात ने कहा कि अगर आप पूछे कि दुनिया में वैक्सीन का एक हब कहा है तो ये निश्चित तोर पर भारत होगा आयमेफ की मुख्य अर्थशास्त्री ने सीरम इस्टिट्यूट आफ इंडिया की तारीफ करते हुए कहा कि वो दुनिया में सबसे जादा वैक्सीन का उतपादन साल दर साल करता रहा है और अब कोविड-19 वैक्सीन के निर्माड में लगा हुआ है इसके जरीए गरीब देशों को वैक्सीन पहुँचाने के कारिकरम कोवैक्स में मदद मिल रही है उन्होंने कहा कि भारत महामारी के खिलाव लडाई में अग्रणी भूमी का निभा रहा है भारत अनुदान के तोर पर कई पडूसी देशों को वैक्सीन की आपूर्ती कर रहा है इनमें नैपाल, बांगलादेश, मैमार, शामिल हैं कुछ देशों को वैवसाइक आपूर्त झाल